तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो के अंदर डेमो दे रहा हूँ कैसे आप अपना VPN hotspot share कर सकते हैं अपने बाकी के डिवाइसेस में, ठीक है। तो उसके लिए आपको दो ऐप्स की ज़रूरत पड़ेगी, पहला है वीपीएन और दूसरा है प्रॉक्सी, ठीक है। हम दोनों को यूज़ करेंगे एक साथ, तब ये आपको बाकी के डिवाइसेस में वीपीएन वाली सर्विस देगा, ठीक है। तो पहला ये वीपीएन है जिसको आपने इंस्टॉल करना है, VPNify unlimited VPN proxy, ठीक है। इसका लोगो देख लो और इसे इंस्टॉल कर लो। चलो बात करते हैं सेकंड ऐप की। सेकंड ऐप का नाम है एवरी प्रॉक्सी। ये वाली एप्लीकेशन है और इसका ये लोगो है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये वाली ऐप भी इंस्टॉल कर लेना। तो पहले मैं इस ऐप को ओपन कर लेता हूँ, एवरी प्रॉक्सी को, और फर्स्ट ऑप्शन जो है उसको हमें ऑन करना है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन ऑन करना है। इससे क्या होगा, हमारा जो प्रॉक्सी सर्वर है वो बन जाएगा हमारे फ़ोन में। अब आप नीचे देखोगे तो होस्ट्स एंड पोर्ट दिख रहा होगा। पोर्ट 8080 अपने दूसरे डिवाइस में डालना है आपने, ठीक है। जब आप वाईफाई कनेक्ट करोगे ना, मतलब कि जो हमारा मेन डिवाइस है जिसमें हम hotspot ऑन करके वीपीएन से इंटरनेट शेयर करना चाहते हैं, तो हमें पहले इस डिवाइस में hotspot ऑन करना पड़ेगा। और जो हमारा दूसरा डिवाइस है जिसमें हमने इंटरनेट देना है उसके अंदर ये पोर्ट और जो ये होस्ट है वो डालना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको डेमो दूंगा। अभी हम क्या करते हैं, अपना वीपीएन भी ऑन कर लेते हैं, ठीक है। तो वीपीएन मैं ऑन कर लेता हूँ, ये VPNify, ठीक है। इसके थ्रू जो है आप अपना जो वीपीएन होता है उसको शेयर कर पाओगे बहुत आसानी से। ओके, इंस्टॉल करने पर प्रीमियम दिखाएगा आपको, ऊपर एक कट का निशान दिखेगा, उस पर क्लिक करके कट कर देना है। हम फ्री यूज़ करेंगे, फ्री भी चलता है, ठीक है। तो कनेक्ट पे आपको क्लिक कर देना है। आप चाहो तो आईपी सेलेक्ट कर सकते हो, यानी कि जो सर्वर है कहाँ का है, लंदन का है, ठीक है, इंडिया का है, जापान का है, कोरिया का है, कहीं का भी हो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो मैं वैसे ही डायरेक्ट कनेक्ट कर देता हूँ और ऑलवेज़ अलो पे क्लिक कर देना है ताकि वीपीएन जब भी चाहें हम डायरेक्ट कनेक्ट हो जाए। तो ये देखिए हमारा कनेक्टिंग दिखा रहा है, दो से तीन सेकंड लगते हैं इसको कनेक्ट होने में। एक बात ध्यान रखना, आपका इंटरनेट अच्छा खासा होना चाहिए, ठीक है। स्पीड अच्छी होनी चाहिए, at least thirty to forty M B P S speed अच्छी होगी तभी वीपीएन चलाने का मज़ा है। मैं एक बार अपने ब्राउज़र में जाता हूँ और चेक करता हूँ कि आईपी कहाँ की शो हो रही है, लंदन की शो हो रही है या नहीं हो रही। जी हाँ, हमारा जवाब हमें मिल गया है। यहाँ पर देख सकते हैं London, England, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Ireland. तो यहाँ हमारी जो वीपीएन है वो अच्छे से काम कर रही है, ठीक है।
एटी परसेंट काम हमारा हो गया है, ठीक है। सब कुछ हमारा सिस्टम सही है, एवरी प्रॉक्सी भी चल रहा है, वीपीएन भी चल रहा है और आईपी भी हमें दिख रही है कि इंडिया की नहीं है, तो अब तक सब कुछ सही है। अब हमारा काम है दूसरे डिवाइस में इंटरनेट को शेयर करना विद वीपीएन, ठीक है, ताकि हमें दूसरे डिवाइस में वीपीएन वगैरह इंस्टॉल करने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि हम पहले डिवाइस में ही ये सब कर रहे हैं, ठीक है। तो एवरी प्रॉक्सी क्या करता है, ये एक सर्वर बना देता है जो कि शेयर कर सकते हैं हम ऐसा वीपीएन वगैरह, मतलब आईपी वगैरह सब चेंज हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मैंने इस डिवाइस का hotspot ऑन कर दिया है, ठीक है। हमारा वीपीएन भी कनेक्ट है, हमारी एवरी प्रॉक्सी भी चल रही है, ठीक है। अब हमारा जो ट्वेंटी परसेंट काम है वो है दूसरे फ़ोन में, यानी कि सेकेंडरी फ़ोन जिसमें हमने अपना इंटरनेट शेयर करना है। तो सब कुछ सेट है एकदम, सब कुछ अच्छे से मुझे दिख रहा है कि सही चल रहा है। ध्यान रखना ये जो होस्ट है फोर ज़ीरो ये यही रहेगा हर बार, और जो पोर्ट है वो भी यही रहेगा एटी एटी, ठीक है। जो चेंज होगा वो ये है आईपी एड्रेस, ठीक है, ये one nine two one six eight वगैरह। आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, मैं आपको डेमो देता हूँ अपने दूसरे फ़ोन में ले जाके। तो मैं अपने सेकंड डिवाइस में आ चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी जो आईपी है सेकंड डिवाइस में, अभी ये मुंबई की दिखा रहा है, मतलब कि हमारा जो वो वीपीएन है फर्स्ट डिवाइस में और जो प्रॉक्सी अभी कोई भी काम नहीं कर रही है, ठीक है, ओरिजिनल आईपी दिखा रहा है हमारी। अब हमें वो ट्वेंटी परसेंट काम करना है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। आपको यहाँ आई बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना, उसके बाद स्क्रॉल करना, एक प्रॉक्सी का ऑप्शन दिखेगा, मैनुअल पे सेट कर देना। यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलेंगे, host name and port. Proxy के अंदर आपको जो है पोर्ट में एट ज़ीरो एट ज़ीरो डालना है, ये सबके फ़ोन में यही रहेगा। होस्ट नेम जो है सबके फ़ोन में अलग अलग आएगा, वो आपको देख लेना है अपने फर्स्ट डिवाइस में कि एवरी प्रॉक्सी के अंदर कौन सा होस्ट नेम है। मेरे वाले में one nine two one six eight dot two five zero dot two four one है, ठीक है। तो बस इतना ही करना है और बैक आ जाना है, ठीक है। अब मैं अपने ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। अब हम आईपी चेक करते हैं। अभी देखिए मुंबई की आईपी दिखा रहा है, मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर भी हमारा काम हो चुका है फिनिश। तो यहाँ आप देख सकते हैं अभी लंदन की आईपी दिखा रहा है। इस तरीके से दोस्तों आप इस सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको इस डिवाइस में कोई भी वीपीएन इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ मैनुअली हो रहा है, प्रॉक्सी के थ्रू हो रहा है। हमने बस फर्स्ट डिवाइस में प्रॉक्सी ऐप इंस्टॉल की, उसका होस्ट नेम और पोर्ट हमने यहाँ अपने सेकंड डिवाइस में डाला और फर्स्ट डिवाइस में हमने वीपीएन से कनेक्ट किया, तो वो वीपीएन का सारा का सारा जो डेटा है वो यहाँ ट्रांसफ़र हो रहा है। तो दोस्तों ये जो डेमो मैंने दिया है ये मैंने दो डिवाइस में करके दिया आपको। फर्स्ट डिवाइस में मैंने वीपीएन और प्रॉक्सी इंस्टॉल की, उसके बाद सेकंड डिवाइस में मैंने आपको ये दिखाया कि कैसे उस प्रॉक्सी और वीपीएन को मिक्स करके उस फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करके सेकंड वाले डिवाइस में मैंने कैसे इंटरनेट शेयर किया है विद वीपीएन, ठीक है। तो सब कुछ मैंने इसके थ्रू किया है दोस्तों। इस तरीके से आप भी कर सकते हो। मतलब कि अगर आप मेरी तरह अपने सेकंड डिवाइस में या थर्ड डिवाइस में यही सब करना चाहते हो तो ध्यान रखना, अपने फर्स्ट डिवाइस का हॉटस्पॉट ऑन कर लेना, वीपीएन और प्रॉक्सी इंस्टॉल कर लेना, और जो होस्ट होता है और जो आ, वो आईपी होती है एकदम सही से डालना अपने सेकंड डिवाइस में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि मैंने क्या इस वीडियो में बताया आपको, कैसे आप अपने सेकंड डिवाइस में हॉटस्पॉट शेयर कर सकते हो जिसमें वीपीएन वगैरह सब कुछ है, ठीक है। तो इससे फ़ायदा ये मिलता है कि मान लीजिए आप ऐसी जगह पर है जहाँ पर इंटरनेट ब्लॉक है और आप किसी तरह कोई जुगाड़ लगाकर अपने सेकंड डिवाइस में इंटरनेट चलाना चाहते हैं, तो वो पॉसिबल है इस तरीके से जो मैंने आपको बताया। तो दोस्तों मैंने कोशिश की है जितना आसान हो सके उतना आसानी से बताऊं, तो उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना भाई। तीन घंटे लगे हैं इसको एडिट करने में, दो दो फ़ोन्स में अच्छे से रिकॉर्डिंग वगैरह करने में, तो समझ सकते हैं आप कितना टाइम लगता है। इस तरीके से दोस्तों आप जितने चाहे उतने डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो, बस आपको जो मैंने बताया वो ध्यान रखना है।